जुलाई 2015 सोशल मीडिया पर एक वीडियो वायरल हुआ। देखने में थोड़ा फिल्मी लेकिन काफी खौफनाक। इस वीडियो में कुर्ता पैजामा पहने एक अधेड़ व्यापारी एकदम सीधा खड़ा है, अपने सिर पर एक बोतल रखकर। व्यापारी की भंगिमा डर से भरी हुई है। उसके सामने दुबला सा एक आदमी खड़ा है, उसके हाथ में चमचमाती हुई पिस्टल है। जैसे ही व्यापारी सिर पर बोतल रखकर खड़ा होता है, पिस्टल वाला आदमी बोलता है, हाँ ये हुई बात। इतना कहकर पिस्टल वाला आदमी तड़ाक से गोली चला देता है। गोली ना बोतल को लगती है ना व्यापारी को। पिस्टल वाला आदमी बोलता है, बच गया बे। इस वीडियो का एक और हिस्सा है। पिस्टल वाला आदमी व्यापारी को कोड़ों से पीट रहा है। वीडियो के एक सीन में पिस्टलधारी व्यक्ति व्यापारी से पैर पकड़कर माफी मांगने को बोल रहा है। व्यापारी को उस दिन माफी मिल गई, लेकिन सदमा था। दिल के मरीज व्यापारी की कुछ दिनों बाद मौत हो गई। पुलिस ने दावा किया कि उसे कोई जानकारी नहीं मिली। जब ये वीडियो सामने आया तो लोगों को लगा कि हंसी मजाक में शूट किया गया नाटकीय वीडियो है, लेकिन नहीं, वीडियो असली था। यूपी के Ambedkarnagar का वीडियो था। व्यापारी का नाम था बाजू खान। बाजू खान की गलती क्या थी? बाजू खान ने आवाज उठाई थी। जो पिस्टल वाला आदमी था वो रंगदारी मांगता था। बाजू खान ने एक शादी में दूसरे व्यापारियों से कहा था कि पिस्टल वाले आदमी को फिरौती मत दो। बस इसी बात की सजा इस वीडियो में मिलती दिखाई दे रही थी। लेकिन कौन था ये पिस्टल वाला आदमी, इतनी जुर्रत करने वाला? इस आदमी का नाम है खान मुबारक। आंबेडकर नगर का माफिया खान मुबारक। कई हत्याओं के साथ साथ देश की बड़ी बड़ी घटनाओं में नामजद। अदावत सीधे दाऊद इब्राहिम से और दोस्ती सीधे छोटा राजन से। साल 2000 के बाद कई मौकों पर इलाहाबाद, फैजाबाद, Ambedkar नगर समेत कई इलाकों में अपनी सक्रियता का प्रमाण देने वाला माफिया खान मुबारक। रनआउट देने वाले umpire को गोली मारने से लेकर बसपा के नेता की हत्या तक सब कुछ खान मुबारक के नाम से नत्थी है। और ये पूरी कहानी बताने का बहाना है खान मुबारक उसके सहयोगियों और परिजनों की संपत्ति की कुर्की, जो साल दो साल से जारी है Yogi Adityanath की सरकार में। ताज़ा घटना है 13 जुलाई को Ambedkarnagar में गिराया गया खान मुबारक के बहनोई का मकान। यूपी के माफियाओं और अपराधियों में कमोबेश एक ट्रेंड साफ दिखाई देता है। अक्सर ये माफिया किसी न किसी बदले की आग या किसी गलती के चक्कर में अपराध जगत जगत में एंट्री लेते हैं। लेकिन लोग बताते हैं कि Ambedkarnagar के हंसवार गांव के रहने वाले मुबारक की एंट्री ऐसे नहीं हुई थी। प्रयागराज का वो राजनीतिक और आपराधिक रूप से सक्रियता वाला समय था जब मुबारक ने इस फील्ड में एंट्री मारी थी और शह मिली थी बड़े भाई की। बड़े भाई का नाम खान जफर उर्फ जफर सुपारी। खबरें बताती हैं कि Ambedkarnagar के ही रहने वाले जफर सुपारी ने 15 साल की उम्र में गांव के एक लड़के की हत्या कर दी थी। अपराध में एंट्री हो गई। धीरे धीरे छोटा राजन से करीबी बढ़ी गई। लोग बताते हैं कि खान मुबारक पर इसका असर पड़ा। घर में कोई रौबदार हो तो अमूमन छोटे रौब का रास्ता पकड़ लेते ही हैं। जफर का असर पड़ा मुबारक पर। अब चलते हैं इलाहाबाद। यहाँ पर इलाहाबाद विश्वविद्यालय से अंग्रेजी साहित्य में एमए की पढ़ाई कर रहे मुबारक ने एक cricket match में हिस्सा लिया। क्रीज पर मुबारक बैटिंग कर रहा था, दौड़कर रन पूरा करने की जुगत में था, लेकिन दूसरी टीम ने गिल्ली उड़ा दी। umpire ने रन आउट दे दिया। अपील नहीं सुनी गई। मुबारक को गुस्सा आया। खबरें बताती हैं कि मुबारक ने umpire की गोली मारकर हत्या कर दी। क्राइम की दुनिया में सीधे सीधे एंट्री हो चुकी थी। इसके बाद कई सारे अध्याय जुड़े, कभी डाकघर लूटने का तो कभी किसी व्यापारी को रंगदारी के मामले में हत्या कर देने का। कई सालों में पेशा इतना फैला कि Ambedkarnagar क्रिमिनल रूप से एक्टिव टॉप तीन जिलों में आ गया। साल 2020 में न्यूज़ 18 से बातचीत में यूपीएसटीएफ के प्रमुख अमिताभ यश ने कहा भी था, हमने आपराधिक रूप से एक्टिव जिलों की सूची बनाई जिसमें Ambedkarnagar टॉप तीन में आया। यहाँ और टांडा में कोई भी व्यापारी कार्यकर्ता था तो उसे रंगदारी देनी होती थी और सारे अपराधों के पीछे खान मुबारक का नाम सामने आता था। बहरहाल इसी सब के बीच छोटा राजन और पूर्वांचल के दूसरे माफिया मुन्ना बजरंगी के बीच अदावत शुरू हो चुकी थी। और जब साल 2006 में खान मुबारक ने कथित तौर पर इलाहाबाद में डाकघर लूटा तो इससे मुन्ना बजरंगी का माथा ठनका, क्योंकि लोग बताते हैं कि मुन्ना बजरंगी और उसके तमाम शूटरों की आरामगाह इलाहाबाद हुआ करता था। वारदात कहीं हो, इलाहाबाद में मुन्ना बजरंगी गैंग आराम करने आता था। खान मुबारक के एक्टिव होते ही आपराधिक सत्ता का संतुलन थोड़ा गड़बड़ हो गया। मुन्ना बजरंगी ने अपने खास लोगों जैसे बंटी अफरोज, संजीव जीवा और बच्चा यादव को नए शूटर जोड़ने के काम में लगाया था। निर्णायक मोड़ तब आया जब खान मुबारक ने मुन्ना बजरंगी के एक करीबी डॉक्टर से 25 लाख रुपए की रंगदारी मांग ली। ये बात मुन्ना बजरंगी को जीवा ने बताई, मतलब खान मुबारक की चुगली कर दी। फिर खान मुबारक और मुन्ना गैंग के बीच शूट आउट का दौर शुरू हुआ, कभी झूसी में तो कभी साउथ मलाका में, कभी सीधे खान मुबारक और मुन्ना के शूटरों के बीच तो कभी दोनों के शूटरों के ही बीच गोलीबारी होने लगी। एसटीएफ सक्रिय हुआ। खबरें बताती हैं कि पुलिस घुसी इलाहाबाद विश्वविद्यालय के हॉस्टल में। पूर्वांचल के कई सक्रिय शूटर हॉस्टल से दबोचे गए। इधर बंटी अफरोज ने छोटा राजन और खान मुबारक के करीबी फिरोज को मार दिया। कहा जाता है कि इन घटनाओं के बाद पुलिस की दबिश बढ़ी तो खान मुबारक मुंबई चला गया, अपने भाई के साथ रहा। छोटा राजन से करीबी और बढ़ गई और फिर वो घटना हुई जिससे किसी न किसी अपराधी का ग्राफ जरूर चढ़ता है। बड़ी कहानी से पहले जानिए एक छोटी कहानी। दो लोग, नाम अमजद खान और हिमांशु चौधरी, दोनों ड्रग्स का काम करते थे और छोटा राजन के करीबी ड्रग कारोबारी एजाज पठान से 50 लाख रुपए ले लिए। पैसे लौटाए बिना अमजद खान और हिमांशु जाकर मिल गए दाऊद इब्राहिम से। और इस सब के दसियों साल पहले यानी उन्नीस सौ तिरानवे में दाऊद और छोटा राजन अलग हो चुके थे और अलग होकर एक दूसरे के जानी दुश्मन भी हो चुके थे। मुंबई नहीं, थाईलैंड, नेपाल, मलेशिया, बैंकॉक और दुबई में कई सारी छोटी बड़ी घटनाएं दोनों के बीच हो चुकी थी। इधर पुलिस ने भी एक मामले में अमजद खान और हिमांशु चौधरी को अरेस्ट कर लिया था। एजाज इन दोनों से खार खाए बैठा था। छोटा राजन को सुपारी दे दी गई। ये छोटा राजन के लिए निर्णायक मौका था सुपारी पूरा करने का, दाऊद इब्राहिम के गुर्गों को उड़ाने का और मुंबई पुलिस के सामने मिसाल कायम करने का। इनको एक साथ ही निपटाने का समय आ गया था। छोटा राजन ने यह काम दो लोगों को दिया, अपने करीबी जफर सुपारी और राजेश यादव को। इन लोगों ने पूर्वांचल, खासकर इलाहाबाद से शूटर बुलाए। 16 अक्टूबर 2006 मुंबई के काला घोड़ा इलाके में पुलिस की एक वैन हिमांशु और अमजद को पेशी के वास्ते कोर्ट लेकर जा रही थी। एक मौके पर एक पुलिस वैन को चारों ओर से घेर लिया गया। चारों ओर से गोलियां चलने लगी और गोलियां तब तक चली जब तक वैन के अंदर बैठे लोगों के जिस्म ठंडे नहीं हो गए। काम पूरा हो गया था। छोटा राजन ने हत्या करवाई थी। खबरों के मुताबिक जिन लोगों ने मिलकर दिन दहाड़े इस शूटआउट को अंजाम दिया था उनके नाम थे बच्चा पासी, ओसामा खान, निहाल कुमार, नीरज वाल्मीकि, जफर सुपारी और खान मुबारक। न्यूज़ 18 की खबर के मुताबिक जब बाद में एसटीएफ ने खान मुबारक को गिरफ्तार किया तभी पूछताछ में उसने ये नाम उगले थे। दिन दहाड़े हुआ यह हत्याकांड इतिहास में काला घोड़ा शूटआउट के नाम से दर्ज हुआ। मुंबई क्राइम ब्रांच ने बच्चा पासी, जफर सुपारी और खान मुबारक को अरेस्ट कर लिया। इसके बाद खबरों में फिल्म जगत से जुड़े दो लोगों के मर्डर की साजिश में भी खान मुबारक का नाम आता है, राजकुमार संतोषी और हिमेश रेशमिया। खबरें बताती हैं कि इन दो लोगों की हत्या करने की सुपारी छोटा राजन ने ली थी। शूटरों को लगाया जाना था। खास सहयोगी एजाज लकड़ावाला ने शूटरों की भर्ती का काम किया, मदद की जेल में बंद खान मुबारक ने। लखनऊ और बाराबंकी से शूटर बुलाए गए। मुंबई क्राइम ब्रांच ने इंटरसेप्ट किया, काम नहीं हो पाया। इसके अलावा भी जेल में रहते हुए खान मुबारक ने कई घटनाओं को अंजाम दिया। कभी रंगदारी मांगना तो कभी किसी व्यापारी की हत्या करवा देना। कुछ मौकों पर खान मुबारक बाहर आता तो भी किस्से जुड़ ही जाते। ऐसे एक किस्सा और आपको बताते हैं। 15 मई 2007 शाम के 8 बजे इलाहाबाद में एक कैश वैन पर हमला हुआ लूट की नीयत से। लूट तो असफल रही, लेकिन वैन के साथ रहने वाले दो गार्ड मारे गए और एक और गार्ड ने अपनी बंदूक से दो लुटेरों को ढेर कर दिया।
जब दोनों लुटेरों की शिनाख्त की गई तो एक का नाम पता चला सौरभ सिन्हा और दूसरे का नाम था विनय रंजन गुप्ता। खबरों के मुताबिक दोनों के पास से फोन बरामद किए गए, फोन के कॉल डिटेल रिकॉर्ड निकाले गए। सारे तार अंबेडकर नगर जा रहे थे। इनकी मौत के कुछ दिनों बाद पुलिस ने इनके फोन से उस नंबर पर फोन लगाया जिस पर सबसे अधिक बात हुई थी। उधर से फोन उठाया खान मुबारक ने। पुलिस का शक यकीन में बदल गया था। अरेस्ट हुआ और फिर हुई पूछताछ। खबरें बताती हैं कि इसी पूछताछ में खान मुबारक ने काला घोड़ा शूटआउट का राज उगल दिया था। 2007 से 2012 तक खान मुबारक नैनी सेंट्रल जेल में बंद रहा। खबरें चलती रही, लेकिन साल 2011 में एक बड़ी घटना सामने आई। छोटा राजन के करीबी ओसामा की हत्या की। ओसामा छोटा राजन के खास लोगों में शामिल था और उसके काला घोड़ा शूटआउट में भी शामिल होने की खबरें आती हैं। तो सितंबर 2011 में एक दिन लोगों ने इरादतगंज रेलवे क्रॉसिंग के पास एक लाश पड़ी देखी। लाश गोलियों से छलनी थी। शिनाख्त हुई तो वो ओसामा की लाश निकली। कुछ लोगों ने कहा कि छोटा राजन गैंग का मेंबर ओसामा पुलिस को छोटा शकील के बारे में जानकारी देता था, इसलिए दाऊद गिरोह ने मार गिराया। लेकिन कुछ जानकार ये भी बताते हैं कि बाद के वर्षों में ओसामा छोटा शकील के गिरोह में शामिल हो गया था और ये बात छोटा राजन को कतई पसंद नहीं आई। छोटा राजन ने जफर सुपारी को काम तमाम करने को बोला और कहते हैं कि जफर सुपारी ने यह काम सौंपा अपने भाई खान मुबारक को। नैनी जेल में रहते हुए खान मुबारक ने ओसामा की हत्या करवा दी। इस हत्या के लिए उसने अपने पुराने साथी राजेश यादव की मदद ली और सुपारी चढ़ी 50 लाख की। 2012 में खान मुबारक जेल से निकला और बाहर आते ही फिरौती का काम शुरू। और इस बार टांडा तहसील के बहुचर्चित भट्टा व्यापारी और ट्रांसपोर्टर अइनुद्दीन से रंगदारी मांगी गई। रंगदारी नहीं मिली, अइनुद्दीन की मौत हो गई। इस समेत वो कई मामलों में जेल गया, बाहर आता भी गया। खैर, कारोबार का रुख अब थोड़ा सा बदल चुका था। जमीन का कारोबार, रंगदारी और फिरौती। दूसरे लोगों को शूटर चाहिए होते तो वो भी खान मुबारक मुहैया करवाता था। काम मूलतः हंसवार आंबेडकर नगर के अपने घर से करता था और यहीं पर एक और खूनी दुश्मनी शुरू हो गई। हंसवार के रहने वाले बसपा नेता जुगराम मेहंदी से। जुगराम मेहंदी पर खुद लूट, हत्या, हत्या के प्रयास के मुकदमे दर्ज थे। तो इधर खान मुबारक भी कम नहीं था। संघर्ष बढ़ता गया। जुगराम पर खान मुबारक के लोगों के ऊपर हमले के आरोप लगे तो खान मुबारक ने जुगराम के लोगों पर हमले करवाए और आखिर में 15 अक्टूबर 2018 को एक शूटआउट में खान मुबारक ने कथित तौर पर जुगराम मेहंदी की हत्या करवा दी। लेकिन एक साल पीछे चलते हैं। 2016 में जेल से बाहर आने के बाद 2017 में लखनऊ से यूपीएसटीएफ ने फिर से खान मुबारक को अरेस्ट कर लिया। तब से लेकर अभी तक खान मुबारक जेल में है। 2018 में फैजाबाद जेल से उसका एक वीडियो वायरल हुआ था जिसमें उसने कहा था, मुझ पर हमला करने की कोशिश की जा रही है। Khan Mubarak एक ना खत्म होने वाली ऑर्गेनाइजेशन का नाम है। मुझ पर हमला हुआ तो खादी और खाकी दोनों को ही नहीं बख्शा जाएगा। ये सीधी चेतावनी थी। जेल से वीडियो आने पर बवाल हुआ था, लेकिन फिर जुगराम मेहंदी की हत्या के बाद ये भी समीकरण बन गया कि जेल से वीडियो ही नहीं, शायद हत्या भी कराई जा सकती है। अभी Khan Mubarak हरदोई जेल में बंद है। दो दर्जन से ज़्यादा मुकदमे दर्ज हैं। कहते हैं कि कोई गवाह नहीं मिलता, इसलिए बाहर आना आसान हो जाता है। यूपी पुलिस कुर्की करवा रही है। कहानी अभी आगे और लिखी जाएगी। आपके लिए कहानी लाए थे हमारे साथ सिद्धांत। देखते रहिए The Lallantop.